Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JrTutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया दोस्तों, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं टेंथ स्टैंडर्ड के लिए साइंस टू सब्जेक्ट का, ठीक है ना, साइंस टू सब्जेक्ट का जो पार्ट टू होता है साइंस का, उसका चैप्टर नंबर थ्री हमारा जो चल रहा था दोस्तों, जिसका नाम है life processes in living organism. आज हम इस चैप्टर का लेक्चर नंबर एट लेकर आ गए। तो दोस्तों आज का जो लेक्चर है ये सेकंड लास्ट लेक्चर में बोलूंगा इस चैप्टर का। काफी दिनों से चैप्टर चल रहा है, काफी बड़ा चैप्टर भी है और एक एक चीज हम बारीकी से बताते हैं आपको, एक एक चीज कंसेप्चुअल नॉलेज के हिसाब से बताते हैं, इसलिए हमें थोड़ा ज्यादा टाइम भी लगता है, ठीक है ना, आपने नोटिस किया होगा। और इसके पहले भी हमने लेक्चर नंबर सेवन में बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जो था हमारा मेंस्ट्रुअल साइकिल की, फीमेल्स में जो ब्लीडिंग होती है, मेंस्ट्रुअल साइकिल जिसे कहते हैं, वो कैसे होती है और कब कब होती है, ये सब चीज हमने एक्सप्लेन किया था। तो अगर आपने नहीं देखा है वो वीडियो जरूर से जाके देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। आज आठवां लेक्चर है, फिर इसके बाद एक और हो जाएगा लेक्चर नंबर नाइन, तो हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो इसको स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग कुछ ऐसे टॉपिक के बारे में पढ़ने वाले जो कि शायद से आपको नहीं पता होगा, एंड ये कुछ ऐसे चीजें हैं जो आज के डेट में जो हम जैसे जनरेशन जो होते हैं, ठीक है ना, न्यू जनरेशन के जो लोग हैं, इनको तो जानना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। But before starting this lecture I want to tell you something that कि हमारा साइंस वन का भी जो पहला चैप्टर था ग्रेविटेशन, उसका आपके जो दो लेक्चर्स रह गए थे, मिसिंग थे, lecture number four and five, वो भी हमने अपलोड कर दिए हैं, तो आप जाके वो चेक कर लेना। Chapter number one of the science one gravitation chapter, वो भी चेक कर लेना। साथ में टेंथ के वीडियोस हम कंसिस्टेंटली बना रहे हैं। बाकी जो स्टैंडर्ड के स्टूडेंट है दोस्तों सेवन्थ एट नाइन, उनके लिए तो उनका जो वीडियोस है साइंस एंड मैथ्स का टोटल सिलेबस के वीडियोस हमने बना के रखे हैं, ऑलरेडी अपलोड करके रखे हैं, बस आपको जाना है और ढूंढना है और मैथ्स और साइंस के वीडियोस आराम से बैठ के अपने देखने हैं। टेंथ के लिए ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट से ज्यादा वीडियो अवेलेबल है और जो चीज बचे हुए हैं वो हम लोग कंसिस्टेंटली बना रहे हैं। साथ ही में आप लोग के लिए बहुत सारे सीरीज हमने शुरुआत की है, स्कॉलरशिप वीडियो सीरीज है, मैथ्स ट्रिक्स के वीडियो सीरीज है, साइंस का फंडा सीरीज है जिसमें हम साइंस के अलग अलग टॉपिक्स आपको पढ़ाते हैं। तो ये सभी चीज सीरीज जो है वो चालू है। इसके अलावा इंग्लिश ग्रामर के वीडियो सीरीज है, तो आप बहुत सारे वीडियो सीरीज सब अवेलेबल है, आपको बस प्लेलिस्ट में जाना है और जो भी आपको अच्छा लगेगा आप जाके वहां से एक्सेस करके देख सकते हो बिंदास, फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है दोस्तों। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आराम से देखते रहिए। तो चलिए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। और बेसिकली जो सबसे पहले टॉपिक जो पढ़ना है, जो मेन टॉपिक है हमारा आज, जो हेडिंग है वो है दोस्तों रिप्रोडक्शन एंड मॉडर्न टेक्नोलॉजी। अब ये रिप्रोडक्शन एंड मॉडर्न टेक्नोलॉजी का मीनिंग क्या है? रिप्रोडक्शन तो मीनिंग आपको पता ही है, ये पूरे आ, सात लेक्चर जो इसके पहले हुए वो पूरा रिप्रोडक्शन के बारे में ही हमने आपको पढ़ाया। लेकिन इसमें ये जो वर्ड जुड़ गया, अभी क्या जुड़ गया, मॉडर्न टेक्नोलॉजी। तो ये इसका मतलब क्या है? मीनिंग तो आपको पता चल गया है कि मॉडर्न टेक्नोलॉजी मतलब आज के जमाने में हर चीज क्या हो गई है, टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड हो गई है। हर चीज क्या है, टेक्नोलॉजी का जमाना है हमारा, और हर चीज बिना टेक्नोलॉजी के कुछ काम जो है आज आज के डेट में हम नहीं कर पाते, ठीक है ना। हर चीज के लिए टेक्नोलॉजी जो है इसकी हमें जरूरत पड़ती है, ठीक है ना।
तो ये जो टेक्नोलॉजी है, हम मॉडर्न टेक्नोलॉजी की बात करें, ये है क्या? वो है दोस्तों रिप्रोडक्शन से लेना देना, ठीक है। यानी कि रिप्रोडक्शन के फील्ड में, रिप्रोडक्शन के तरीके में हम क्या ऐसे मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। तो बेसिकली ये सभी चीज़ आपको भी बताऊंगे, आप दसवीं में हो, बच्चे नहीं हो, आपको बहुत सारी चीज़ें पता है दोस्तों ऑलरेडी, ठीक है ना। You know what I am try to say, ठीक है ना। आप अच्छे से समझ सकते हो, आप मैच्योर हो चुके हो अभी, ठीक है, एडल्ट हो चुके हो, तो बहुत सारी चीज़ें आपको पता है। जैसे कि कुछ कपल्स होते हैं, कपल्स यानी कि मेल एंड फीमेल जब रहते हैं साथ में, आप हस्बैंड वाइफ बोल लो या फिर कुछ अनमैरिड कपल्स भी होते हैं, तो जब भी वो लोग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जब करते हैं, सेक्सुअल एक्टिविटीज जब करते हैं, तो बहुत सारे ऐसे ड्यूरेशन आ जाते हैं, एक ऐसा समय भी आ जाता है कि whenever they want pregnancy, यानी कि जो फीमेल्स होती है उनको जब प्रेग्नेंट होना होता है, यानी कि एक बच्चे के मां बनना होता है, उनको अपनी फ्यूचर जनरेशन को आगे जब बढ़ाना होता है, तो उनमें क्या हो जाती है, कपल्स में एक डिफिकल्टी आने लगती है, यानी कि they are not being able to reproduce the new child. यानी कि या तो मेल में कुछ प्रॉब्लम रहता है, यानी आदमी में कुछ प्रॉब्लम होता है कि वो जो है फादर नहीं बन सकता, या फिर फीमेल्स में कुछ प्रॉब्लम होते हैं कि वो मदर नहीं बन सकती, या फिर कुछ ना कुछ म्यूचुअल कनेक्शंस का प्रॉब्लम होता है। जैसे कि बहुत सारी चीजें वो मैं बताऊंगा बारीकी से, तो आपको ये चीज ध्यान में रखना होगा, ठीक है। तो many of the couples having the difficulties to produce the new child by using the sexual reproduction method जो भी आप करते हो, ठीक है ना। तो बेसिकली क्या होता है कि जो इरेगुलरी हो, इरेगुलरिटी होती है या फिर जो डिफिकल्टी आती है वो कौन कौन से तरीके में आती है। तो अगर हम मेल की बात करें, ठीक है ना, थोड़ा सा यहाँ पे मैं लिखा भी दूंगा आपको, यानी कि बहुत सिंपल सा टॉपिक है। मेल में क्या होता है, कभी कभी जो मेल होते हैं, आपको पता है कि स्पर्म होता है मेल का, जो कि फीमेल के वजाइना के थ्रू एंटर होता है और ओवम के पास जाता है, तभी वो फर्टिलाइजेशन हो पाता है, जाइगोट एंड एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है। लेकिन कभी कभी मेल में जो स्पर्म काउंट जो होता है, यानी कि नंबर ऑफ स्पर्म जो होने चाहिए, जितने होने चाहिए मेल में उतने प्रेजेंट नहीं होते, तो स्पर्म काउंट क्या हो जाता है, लेस हो जाता है, लेस हो जाता है, यानी कि स्पर्म की कमी हो जाती है मेल के अंदर। तो जब मेल के अंदर स्पर्म की कमी है तो वो जो फीमेल्स के अंदर जो ओवम रखा हुआ है, जो ऊसाइट प्रेजेंट है, उसको वो फर्टिलाइज नहीं कर पाएगा, जाइगोट नहीं बना पाएगा, करेक्ट है। तो ये चीज हो गया मेल के अंदर। और भी बहुत सारी प्रॉब्लम होती है, लाइक बहुत सारी डिफरेंट चीजें भी है। तो ये मेन जो प्रॉब्लम होता है मेल के अंदर, ये स्पर्म काउंट जो लेस हो जाता है वो हो जाता है दोस्तों। साथ ही में अगर हम बात करें, कभी कभी ऐसा होता है कि फीमेल्स में जो होते हैं ना, फीमेल्स में कभी कभी जो ओवम होते हैं वो कभी कभी जो होते हैं ना, एक तरीके से आप बोल सकते हो डेवलप नहीं कर पाते हैं, अंडर डेवलप होते हैं, यानी कि जो ओवम जितना बनना चाहिए, जितना डेवलप कंडीशन में होना चाहिए उतना वो डेवलप नहीं कर पाते हैं। फिर कभी कभी ऐसा हो जाता है दोस्तों कि बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स भी देखे गए हैं कि जो फीमेल्स होते हैं उनके ओविडक्ट, यानी कि जो ओवरी जो होता है, ओवरी जब स्पर्म जब उसके अंदर चले जाता है तो वो जो है ओविडक्ट के थ्रू पास होकर यूटेरस में नहीं पहुंच पाते, किसी के यूटेरस में भी प्रॉब्लम रहता है। तो ऐसे बहुत सारे डिफिकल्टीज देखे गए हैं किसमें, फीमेल्स में भी। तो बोथ मेल एंड फीमेल दोनों में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होगा। तो बताओ, जब दोनों में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है तो यानी कि वो दोनों जो है कभी फादर मदर नहीं बन पाएंगे, यानी कि कभी भी आगे जाके अपना जनरेशन को आगे नहीं बढ़ा पाएंगे। तो उनको कुछ मॉडर्न टेक्नोलॉजी का सहारा लेना पड़ता है, यानी कि कुछ रिप्रोडक्शन एंड मॉडर्न टेक्नोलॉजी का सहारा लेना पड़ता है, जिसके वजह से वो लोग अपना रिप्रोडक्शन कर सकते हैं और वो अपनी जो पीढ़ी है यानी कि वो जनरेशन जो है वो कर सकते हैं और अपने चाइल्ड को दुनिया में ला सकते हैं। तो ऐसे कौन-कौन से टेक्निक्स होते हैं? There are so many techniques techniques but हम लोग यहाँ पे दो जो आपके सिलेबस में मेंशन है उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहला जो टेक्निक अगर मैं बात करूं यहाँ पे, जो कि बहुत ही फेमस है एंड बहुत ही ज्यादा आपने सुना भी होगा, अगर शायद अगर आप ये सब चीज पहले से पढ़ते आ रहे हो, क्योंकि देखो बहुत सारे लोग मेच्योर होते हैं तो काफी पहले से जान जाते हैं कुछ चीजें, लेकिन आपको नहीं पता होगा तो मैं आपको बता दूं। सबसे पहला जो टेक्निक आया था वो बोल सकते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं Ivf technique, और इसका फुल फॉर्म होता है दोस्तों, मैं लिख दूं यहां पे Invitro fertilization, Invitro fertilization, ठीक है ना, स्पेलिंग देख लेना आप एक बार, फर्टिलाइजेशन, Invitro fertilization, ठीक है ना। तो ये एक ऐसा टेक्निक है Invitro fertilization जिसमें हम लोग क्या बोल सकते हैं, ये एक ऐसा टेक्निक है Invitro fertilization. नाम से ही आपको थोड़ा पता चलेगा, Invitro का मतलब होता है अंदर, Invitro का मतलब क्या होता है अंदर। तो बेसिकली क्या होता है, ये टेक्निक ऐसा टेक्निक है जिसको इन शॉर्ट बोला जाता है, एक काफी फेमस नाम से जाना जाता है, जिसको बोलते हैं हम लोग टेस्ट ट्यूब बेबी, ठीक है ना। आपने सुना होगा टेस्ट ट्यूब बेबी, ये वर्ड शायद आपने सुना होगा, और टेस्ट ट्यूब बेबी इंडिया में भी इस्तेमाल हो चुका है, ठीक है। एंड बहुत सारे ऐसे आ, लोग हैं यानी जो टेस्ट ट्यूब बेबी की हेल्प से जो है दुनिया में आए हैं एंड वो आज हम जैसे इंसानों के जैसे नॉर्मल जी रहे हैं बिंदास, कुछ भी प्रॉब्लम उनको नहीं है, क्योंकि वो खुद ही क्या है, एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग है, ठीक है ना। तो Invitro fertilization का मतलब क्या होता है, test tube baby. Test tube baby मतलब क्या होता है, अब जैसे कि सबसे मेन चीज तो यही है कि मेल का स्पर्म और फीमेल का ओवम, ये दोनों जब मिलेंगे, ये दोनों जब मिलेंगे तभी तो फर्टिलाइजेशन होगा और तभी तो जाइगोट का फॉर्मेशन होगा, ठीक है ना। जाइगोट जो होता है उसका फॉर्मेशन होगा। क्या होता है जाइगोट, ये सभी चीज मैंने बताया हुआ है ऑलरेडी पिछले वीडियोस में जितने भी हमने अपलोड किए हुए अब तक, ठीक है। तो नेचुरल तरीका क्या है, जो नेचुरल सेक्सुअल एक्टिविटीज के थ्रू मेल एंड फीमेल जब लव मेकिंग करते हैं, बिकॉज ऑफ दैट क्या होता है कि जो स्पर्म है उनके पेनिस के थ्रू, मेल के पेनिस के थ्रू स्पर्म जो है फीमेल्स के वजाइना के थ्रू एंटर होते होते वो ओवम तक चले जाता है, ओवरी तक चला जाता है एंड वो फर्टिलाइज करता है एंड जाइगोट का फॉर्मेशन करता है। लेकिन कभी-कभी ऐसा प्रॉब्लम हो गया कि लेस स्पर्म काउंट है, तो जो नेचुरल टेक्निक है, जो नेचुरल सेक्सुअल एक्टिविटीज के थ्रू जो हो रहा था वो नहीं हो पा रहा है। इसके लिए हमें कुछ मॉडर्न टेक्नोलॉजी लाना पड़ेगा। तो मॉडर्न टेक्नोलॉजी ये है कि अगर कोई मेल में प्रॉब्लम है, फॉर एग्जाम्पल मेल का स्पर्म काउंट लेस है, तो टेस्ट ट्यूब में जो फीमेल है, जो फीमेल है उसका ओवरीज या फिर ओवम जिसको हम लोग बोलते हैं, ओवम लेके, एग्स लेके, oocyte लेके एंड मेल का स्पर्म लेके, वो दोनों को in the laboratory, in the test tube जो है उसमें फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल तौर पे करवाया जाता है। यानी कि फर्टिलाइजेशन जो प्रोसेस हुआ है वो बाहर के थ्रू करवाया जा रहा है, किसके अंदर, एक टेस्ट ट्यूब के अंदर। लेकिन गैमेट जो है, यानी कि जो सेल्स जो है, गैमेट जो है वो मेल एंड फीमेल के ही है, यानी कि जो पार्टनर है एग्जैक्टली वो उनके ही है, लेकिन कहां हो रहा है, अंदर नहीं हो रहा है, नेचुरली नहीं हो रहा है, वो हम बाहर से करवा रहे हैं टेस्ट ट्यूब में। एंड जैसे टेस्ट ट्यूब में फर्टिलाइजेशन प्रोसेस हो जाएगा, जाइगोट का फॉर्मेशन एक बार हो गया, मेल एंड फीमेल जो है Uh, के जो स्पर्म एंड ओवम जो है वो आर्टिफिशियल तरीके से एंड उसमें कुछ एडिटिव्स डाल के, आई डोंट एक्चुअली रिमेंबर क्योंकि ये सब चीज़ हायर ये फील्ड में आते हैं, ठीक है ना, वो लेवल तक हमारा भी एजुकेशन नहीं है नॉर्मली अगर बात करें इस फील्ड में। लेकिन आप देखोगे तो जाइगोट जैसे फॉर्मेशन हो जाता है तो जाइगोट टेस्ट ट्यूब के अंदर फॉर्मेशन हो गया, टेस्ट ट्यूब के अंदर जाइगोट फॉर्मेशन हो गया, तो वो जाइगोट को वहां से निकाल के किसके अंदर, फीमेल के जो यूटेरस जो होता है फीमेल का, जिसके अंदर वम्ब होता है, ठीक है, तो उनके अंदर क्या कर दिया जाता है, उसको इंप्लांट कर दिया जाता है, यानी कि जहां पे बच्चा एक्चुअली ग्रो करता है ना, तो ये जाइगोट को डायरेक्टली फिर फीमेल के अंदर यूटेरस के अंदर उसको डाल दिया जाता है, ठीक है ना, by means of various techniques, तो डाल दिया जाता है एंड धीरे धीरे वो क्या करता है, वहां पे ग्रो होता है एंड वो प्रॉपर नाइन मंथ लेगा फिर से, एंड उस हिसाब से नेचुरल तरीके से वो बच्चा जो है दुनिया के बाहर, दुनिया में आएगा, ठीक है। तो ये क्या हुआ, सब सेम ही हुआ, कुछ भी फर्क नहीं था, जैसे नेचुरली होता था सेम ही था, लेकिन स्टार्टिंग का जो प्रोसेस था, जो मेल एंड फीमेल के स्पर्म और ओवम को जो मिलाने का जो टेक्निक था जिससे जाइगोट बन पाए, वो बाहर कराया गया, वो टेस्ट ट्यूब में कराया गया एंड उसके बाद उसको फीमेल के अंदर, मदर के अंदर डाला गया। तो इसीलिए इसको Invitro fertilization कहते हैं, क्योंकि इन वाइट्रो का मतलब हो गया क्या हो गया, अंदर की तरफ, तो फर्टिलाइजेशन जो है वो टेस्ट ट्यूब में होके एंड उसको डाला गया, that's why it is called as the in vitro fertilization. ये क्लियर हो गया दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि ये सबसे पहला जो टॉपिक है Invitro fertilization, ये आपको क्लियर हो गया होगा। बहुत सिंपल सा टॉपिक है एंड बहुत ही इफेक्टिव, और ज्यादा आपको डिटेल में दिया भी नहीं है, मैंने थोड़ा आपको डिटेल में बता भी दिया, लेकिन बेसिकली आपको ऐसा डिटेल में क्वेश्चन पूछता भी नहीं है, लेकिन आप जितना मैंने कंसेप्ट आपको पढ़ा है उसके हिसाब से आप इसको कर सकते हो, ठीक है ना। अब बात करेंगे सेकंड मेथड। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मॉडर्न टेक्नोलॉजी के हिसाब से पहला मेथड आपने Invitro fertilization पढ़ लिया। अब जो एक और मेथड है दोस्तों, बहुत ही फेमस मेथड है, ठीक है ना, बहुत ही फेमस मेथड है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, Surrogacy. क्या बोलते हैं, Surrogacy. ये बहुत कम लोग जानते होंगे Surrogacy के बारे में, लेकिन मैं आपको बता दूं Surrogacy is like बहुत ज्यादा आजकल यूज होता है एंड बहुत सारे जो लाइक फीमेल्स होती है वो इसका इस्तेमाल करती है। तो Surrogacy एग्जैक्टली क्या होता है, तो मैं आपको बहुत सिंपल भाषा में बता दूं सबसे पहले डायरेक्टली। देखो Surrogacy का मतलब ये होता है कि अगर कोई फीमेल है, अगर कोई फीमेल है उसका उसके सेक्सुअल ऑर्गन्स के अंदर या फिर जो भी उसके पार्ट प्रेजेंट है उसके अंदर कुछ प्रॉब्लम है, यानी कि अगर समझ लो ओविडक्ट होता है उसमें प्रॉब्लम है, ओवरीज डेवलप नहीं हो पा रहे हैं, ठीक है ना, या फिर आप बोल सकते हो पैसेज में कुछ प्रॉब्लम है, तो ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं। यानी कि जो फीमेल होगी, जो पार्टनर है मेल एंड फीमेल, तो उसमें से जो फीमेल होगी वो जो है नेचुरल तरीके से अपने अंदर बच्चा जो होता है, चाइल्ड जो होगा वो जनरेट नहीं कर पाएगी, because वो प्रोसेस ही नहीं हो पाएगा उसके अंदर। तो ऐसे केस में क्या होगा, फीमेल के अंदर ओवरीज तो प्रेजेंट है, फीमेल के अंदर क्या प्रेजेंट है, उसके जो एग्स होते हैं, जो ओसाइट्स होते हैं वो तो प्रेजेंट है, मेल का स्पर्म लिया जाएगा और फीमेल का oocyte लिया जाएगा एंड उसको लेके क्या किया जाएगा, एक तरीके से फिर से आ, मिलाया जाएगा एंड जाइगोट का फॉर्मेशन करके किसी और फीमेल के अंदर, ठीक है, समझ लो बात समझो कि यहां पे क्या हो रहा है, पहले जो पहला मेथड था Invitro fertilization, इसमें क्या था, दोनों को मिला के एंड उसी फीमेल में डाल दिया जाता था क्योंकि उसको कोई भी ऐसा प्रॉब्लम नहीं था यूटेरस के अंदर। लेकिन अगर ऐसे फीमेल में जिसको क्या होता है कभी कभी कि जो यूटेरस होता है, एम्ब्रियो का जो फॉर्मेशन जिसमें होना चाहिए उसमें ही प्रॉब्लम है किसी फीमेल के अंदर की, यानी कि वो जो अपने वम्ब में बच्चे को धारण नहीं कर सकती, ऐसी जो फीमेल्स जो होती हैं उनके लिए क्या किया जाता है, किसी दूसरे औरत के वम्ब में डाला जाता है, यानी कि यूटेरस में डाला जाता है एंड उसमें जो बच्चा ग्रो होता है एंड बच्चा बढ़ता है, नाइन मंथ के बाद उसकी डिलीवरी होने के बाद भी बच्चा बाहर आ जाता है। लेकिन दोस्तों फर्क सिर्फ इतना रहेगा, भले ही वो किसी और माँ यानी कि किसी और फीमेल के थ्रू बाहर आया, लेकिन वो बच्चा किसका कहलाएगा, फिर से अपने माँ बाप जो एक्चुअल में उसके पेरेंट्स है उनका ही कहलाएगा, क्योंकि जो जो गैमेट्स था, जो स्पर्म एंड ओवम था, वो तो रियल पेरेंट्स के ही थे, लेकिन जिसके थ्रू वो बाहर आया वो फीमेल कोई और थी, तो वो फीमेल को कहा जाता है दोस्तों Surrogacy मदर, ठीक है ना, या फिर सरोगेट कहा जाता है, ठीक है। ये देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, जानना चाहिए आपको, सरोगेट मदर यानी कि वो भी आपकी माँ ही कहलाएगी, जिसके थ्रू आप बाहर आए हो वो भी आपकी माँ कहलाएगी, लेकिन आपके वो जेनेटिकली माँ नहीं रहेगी। जेनेटिकली मतलब उनके अंदर आपका खून नहीं है, वो किसी और का था, वो किसी और के थ्रू आप बाहर आए। समझ में आ रहा है दोस्तों यहाँ पे मैं क्या बताने की कोशिश किया? तो यहाँ पे मैं बहुत ही आराम से एंड बहुत ही आसान भाषा में मैंने समझाया है, उम्मीद करता हूं कि आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आया भी होगा, ठीक है। बहुत सिंपल सा एंड लॉजिकल टॉपिक है। अगर हम बात करें कि आप अगर कोई फीमेल है जिसमें माँ बनने की कैपेबिलिटी ना हो, उनके यूटेरस जो है वो उतना डेवलप ना हो या फिर कुछ प्रॉब्लम हो, तो वो किसी और फीमेल के थ्रू, अभी राजी भी होना चाहिए पहली बात, बहुत सारे फीमेल ऐसे होते हैं जो डिनाई करते हैं, लेकिन एक्चुअल में होते हैं बहुत सारे, क्योंकि ऐसे there are so many cases in India also जिसमें Surrogacy के हेल्प से जो बच्चे हैं वो दुनिया में आए हैं एंड ये बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल हुआ है। तो ऐसी मदर जो बच्चे को लाइक यूटेरस में इंप्लांट नहीं कर पाते, कुछ प्रॉब्लम होता है उनको, तो they can use this method, surrogacy method, जिसमें किसी और फीमेल का सहारा लेके एंड वो प्रोसेस करवाया जाता है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। बहुत अच्छे से मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश की Invitro fertilization and Surrogacy. अब एक और टॉपिक लूंगा, लास्ट टॉपिक आज के लिए, जो कि ये दोस्तों स्पर्म बैंक, जो कि है स्पर्म बैंक, ठीक है। देखो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जानना आप सभी मेल्स के लिए खास करके। स्पर्म बैंक भी बोलते हैं या फिर सीमेन भी बोलते हैं। आपको मैंने बताया था जो मेन होता है लिक्विड, जो मेल के पेनिस से बाहर आता है वो सीमेन होता है, और सीमेन के अंदर स्पर्म होता है, ठीक है। तो स्पर्म बैंक बोल लो या फिर सीमेन बैंक बोल लो, एक ही बात है, ठीक है ना। तो देखो स्पर्म बैंक क्या होता है, नाम आपने सुना होगा जैसे कि ब्लड बैंक। आपने इसके पहले जो नाम सुना होगा वो क्या सुना है दोस्तों, ब्लड बैंक, क्योंकि ब्लड बैंक बहुत ईजी होता है जानना एंड हमें सबको पता है कि अगर किसी का एक्सीडेंट होता है या फिर कुछ ऐसी डिसीज हो जाती है जिसमें आपको अर्जेंटली खून की जरूरत होती है, ब्लड की जरूरत होती है, तो हम सीधा ब्लड बैंक में जाते हैं, हॉस्पिटल्स में जो होते हैं या फिर बाहर से भी कुछ होते हैं तो हम ब्लड बैंक में जाते हैं। जो भी हमारा ब्लड ग्रुप होता है, A, A B, A B, O, जो भी होता है वो उसके हिसाब से हम लेते हैं और हमारा ब्लड ट्रांसफ्यूजन किया जाता है। तो ये होता है ब्लड बैंक के थ्रू। लेकिन कभी ऐसा भी जरूरत होता है दोस्तों कि कोई मेल जब होता है कि male are not being able to reproduce, या फिर मेल के जो स्पर्म काउंट होते हैं वो काफी ज्यादा लेस होते हैं, ठीक है ना, या फिर कभी-कभी कुछ अलग प्रॉब्लम भी हो जाता है, तो उनके स्पर्म्स में वो ताकत नहीं होती है कि वो किसी एग्स को यानी फीमेल्स के जो ओवम होते हैं उसको फर्टिलाइज कर पाए। तो ऐसे केस में क्या होगा, ठीक है ना। ऐसे केस में क्या होगा कि जब मेल का डेफिशिएंसी सामने आ जाए, मेल की कैपेबिलिटी नहीं है कि वो रिप्रोडक्शन मेथड को फॉलो कर पाए, तो ये केस में क्या होता है, जो स्पर्म होता है ना, स्पर्म, उसको बैंक में रखा जाता है। मतलब कौन सा बैंक, वो ताला मार के चाबी वाला बैंक नहीं, इट इज ऑल्सो जैसे कि ब्लड को लिया जाता है सैंपल के तौर पे और उसको ब्लड बैंक में रखा जाता है, उसी प्रकार स्पर्म्स के भी सैंपल अलग-अलग तरीके से कलेक्ट किए जाते हैं। एंड जो व्यक्ति, जो इंसान स्पर्म को डोनेट करता है उसको स्पर्म डोनर कहते हैं। जैसे कि ब्लड डोनर आपने सुना होगा, ठीक है ना, ब्लड को डोनेट करने वाला, वैसे स्पर्म डोनर भी होता है कि लोग जो है अपनी खुशी से स्पर्म्स को डोनेट कर सकते हैं। एंड इसमें यह भी होता है, लाइक, मुझे नहीं पता कि ये हंड्रेड परसेंट सच है कि नहीं, लेकिन ऐसा मैंने सुना है, ये मेरा सिर्फ सुनना है, कहीं कहीं से सुना था मैंने कि अगर आप स्पर्म डोनेट करते हो तो आपको उसके बदले में लाइक पैसे भी मिलते हैं, ठीक है ना। वो बहुत ही अलग चीज़ है, बट मैं आपको ऐसा इंसिस्ट नहीं कर रहा हूँ, आप लोग खुद ही स्मार्ट हो और आप लोग ढूंढ सकते हो कि वाकई में ये सच है कि झूठ है, बट मुझे भी कहीं ना कहीं से सुनने में आया था। लेकिन स्पर्म बैंक की जो बात है वो सच है बिल्कुल कि आप जो है मेल जो है, खासकर मैं मेल की बात कर रहा हूं, जो लड़का है वो एक एडल्ट होने के बाद, एक, एक पर्टिकुलर एज क्रॉस करने के बाद वो जो है अपना स्पर्म को बिंदास डोनेट कर सकता है। एंड जो ऐसे कपल्स जिनमें मेल में प्रॉब्लम होता है एंड वो रिप्रोडक्शन नहीं कर पाते हैं एंड उनके स्पर्म में उतनी ताकत नहीं होती है, तो वो स्पर्म बैंक में जाके स्पर्म को कलेक्ट कर सकते हैं with the help of doctor, with the help of prescription of doctor. ये ऑब्वियसली उनके गाइडेंस में ही होता है, आप पर्सनल लेवल पे नहीं कर सकते। तो वो स्पर्म उनके थ्रू जाता है एंड वो स्पर्म लेके फीमेल्स के जो एग होते हैं उसको फर्टिलाइज किया जाता है बाहरी तौर से एंड फिर उसके अंदर इंप्लांट किया जाता है। तो इस तरीके से स्पर्म बैंक का जो है वो काम होता है, ठीक है। तो यही है बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको जानना चाहिए, और खासकर जो सीमेन या फिर स्पर्म बैंक जो होता है इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल Invitro fertilization के दौरान किया जाता है, इसीलिए ये बहुत ज़रूरी है और बहुत इंपॉर्टेंट है होना, ठीक है ना। बहुत ज़्यादा चर्चा वाली बात नहीं होती क्योंकि लोग शाय होते हैं थोड़ा, ये सब चीज़ें पर्सनल चीज़ें होती है तो लोग बातें नहीं करते, लेकिन फिर भी आपको जानना और आपके लिए ये सब चीज़ पता होना, क्योंकि आप एक टाइम ऐसा आएगा कि जब एडल्ट हो जाओगे, आपके भी पार्टनर्स होंगे, आपके भी आ, शादी हो जाएगी, ऐसे बहुत सारी चीज़ें होंगे, तो आपको ये सब चीज़ पता होना चाहिए, ठीक है। तो बस दोस्तों यही था आ, मेरा आज का जो टॉपिक, तीन टॉपिक जो मुझे आज पढ़ाना था आपको, जो कि था हमारा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का आ, जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी का जो मेथड था, जिसमें हमने पढ़ा बेसिकली बहुत से इंपॉर्टेंट चीज़ें हमने देखे, जो कि था आपका in vitro fertilization, surrogacy and sperm bank. And मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि एटलीस्ट आपको ये जो टॉपिक मैंने आपको पढ़ाया ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। ईच एंड एवरीथिंग मैंने बता दिया, जो आपके सिलेबस में नहीं था कुछ चीज़ें वो भी बता दी। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज़ अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा, ठीक है। तो अपनी राय और सजेशन प्लीज़ हमें कॉमेंट करके बता देना कि आपको कैसा लगा है और बहुत सारी चीज़ें जो मैंने बताई है वो आपको किस तरह पसंद आ रही है, ठीक है। तो प्लीज़ अपनी राय और सजेशन देते रहे दोस्तों। और दोस्तों वीडियो पसंद आया, अच्छा लगा है, समझ में आ गया है टोटली, तो प्लीज़ ये वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही अच्छे से कंसेप्ट मैंने क्लियर करने की कोशिश की है, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो इस चीज़ को, अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को शेयर कर देना। एंड दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में दोस्तों बेल आइकन को हिट कर देना ताकि जब भी हम लोग कोई वीडियोस को अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.